Soybean और sarson की गिरती कीमतों से न केवल किसान परेशान है, बल्कि इंडस्ट्री भी पूरी तरह से प्रभावित हो रही है, क्योंकि आयातित सस्ते तेल से भारत में कीमतों में गिरावट बनी हुई है, जिसके चलते खाद्य तेल इंडस्ट्रीज विशेष तौर पर पाम oil, soyabean और सूरजमुखी पर आयात शुल्क में बढ़ोतरी की मांग कर रहे हैं, ताकि गिरती कीमतों पर नियंत्रण किया जा सके। लेकिन आपको बता दें कि फिलहाल घरेलू कीमतों में तेज गिरावट के बावजूद केंद्र सरकार द्वारा खाद्य तेलों पर आयात शुल्क बढ़ाने की कोई भी संभावना नहीं है, क्योंकि खाद्य तेलों में पाम oil, soyabean और सूरजमुखी पर आयात शुल्क में कोई भी बढ़ोतरी घरेलू रिफाइनरियों को प्रभावित कर सकती है, क्योंकि देश अपनी तेल आवश्यकताओं का लगभग 60 फीसद आयात करता है और इसका बड़ा हिस्सा कच्चे रूप में आयात किया जाता है। इसीलिए सरकार आयात शुल्क को न बदलने का फैसला पहले ही ले चुकी है। हालाँकि आयात शुल्क न बढ़ने का बुरा असर सीधे तौर पर sarson उत्पादक किसानों पर पड़ा है। sarson का भाव इस वक्त अड़तालीस सौ से पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल रह गया है, जो कि MSP से कम है। आपको बता दें कि आयात शुल्क बहुत कम होने की वजह से खाद्य तेल कारोबारियों को दूसरे देशों से आयात सस्ता पड़ रहा है। इससे भारत में खास तौर पर sarson बहुत सस्ती हो गई है। ऐसे में खाद्य तेल जगत से जुड़े लोग सरकार से आयात शुल्क बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। दरअसल ताड़ का तेल ज्यादातर मलेशिया और इंडोनेशिया से आयात किया जाता है। वहीं सोयाबीन के तेल का आयात ज्यादातर अर्जेंटीना और ब्राजील से होता है, जबकि सूरजमुखी तेल का आयात यूक्रेन और रूस से किया जाता है। वहीं आयात शुल्क न बढ़ाने की सरकारी मंशा तब सामने आई जब कई संगठनों ने sarson के तेल की कीमतों में गिरावट का हवाला देते हुए उच्च आयात शुल्क की मांग की। भारत में खाद्य तेलों में sarson की हिस्सेदारी लगभग 28 फीसद की है और अनुराग ठाकुर पहले ही ये साफ कर चुके हैं कि कई महीने पहले हम पूर्वानुमान लगा चुके हैं कि आने वाले कुछ महीनों में सरकार आयात शुल्क में परिवर्तन या फिर खासकर कोई बढ़ोतरी नहीं करेगी। दरअसल इस साल लोकसभा चुनाव होने हैं और चुनाव होने के नाते सरकार आयात शुल्क में कोई भी परिवर्तन फिलहाल नहीं करना चाहेगी। लेकिन अब सवाल ये है कि जब खाद्य तेलों की कीमतें बढ़ती हैं तब सरकार आयात शुल्क में कटौती कर देती है, लेकिन जब कीमतें गिर रही हैं तो आयात शुल्क में बढ़ोतरी क्यों नहीं, इसमें देरी क्यों? Bureau report, market times TV.